Hi friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel R A trick में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Instagram अकाउंट को फेसबुक से कैसे कनेक्ट करें, कैसे जोड़ें। दोस्तों आप भी अपने Instagram अकाउंट को फेसबुक अकाउंट से ऐड करना चाहते हैं, कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आप किस तरीके से अपने Instagram अकाउंट को अपने फेसबुक अकाउंट से जोड़ेंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी का प्रोसेस बताऊंगा सबसे आसान तरीका से। तो वीडियो को कंटिन्यू वॉच कीजिए एंड वीडियो देखने के बाद अगर आपको कहीं पर भी कुछ प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक अपने भाई का चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों Instagram अकाउंट को फेसबुक अकाउंट से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको Instagram को ओपन करना है। Instagram ओपन करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे नीचे के साइड में यहाँ पर आपका प्रोफाइल आइकन मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको राइट हैंड साइड में थ्री लाइन मिलेगा, देख सकते हैं। तो इसी थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना है। थ्री लाइन पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे दोस्तों उसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ पर हमें सेटिंग एंड प्राइवेसी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमें सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमें Instagram अकाउंट को फेसबुक अकाउंट से कनेक्ट करना है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर हमें फर्स्ट नंबर में मिलेगा अकाउंट सेंटर, देख सकते हैं। तो इसी अकाउंट सेंटर पर हमें क्लिक करना है। अकाउंट सेंटर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी हमारा Instagram का यूज़र नेम रहेगा, जो भी फ़ोटो हम अपने Instagram पर लगाए रहेंगे वो फ़ोटो और वो यूज़र नेम यहाँ पर हमें मिलेगा। और उसके नीचे में दोस्तों यहाँ पर हमें एक सेटिंग मिलेगा अकाउंट का, देख सकते हैं। तो इस अकाउंट पर क्लिक करके यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा Instagram अकाउंट फेसबुक से कनेक्ट है कि नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि अभी मेरा Instagram अकाउंट फेसबुक से कनेक्ट नहीं है। तो कनेक्ट करने के लिए दोस्तों यहाँ से आपको बैक आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको Instagram का यूज़र नेम पर क्लिक करना है, देख सकते हैं यहाँ पर प्रोफाइल, तो इसी पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर फिर से हमारा Instagram का प्रोफाइल आइकन आएगा और यहाँ पर हमारा यूज़र नेम और उसके नीचे में यहाँ पर ऐड अकाउंट देख सकते हैं। तो इसी ऐड अकाउंट पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने दो ऑप्शन आएगा, यहाँ पर फेसबुक और यहाँ पर ऐड Instagram अकाउंट। तो दोस्तों हमें अपने Instagram अकाउंट को फेसबुक अकाउंट से ऐड करना है, यानी कि कनेक्ट करना है, जोड़ना है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर हमें ऐड फेसबुक अकाउंट, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि यही फेसबुक अकाउंट आपका है जिसे आप अपने Instagram अकाउंट से कनेक्ट करना चाहते हैं। अगर आपका यही फेसबुक अकाउंट है और आप इस फेसबुक अकाउंट को अपने Instagram अकाउंट से कनेक्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये मेरा फेसबुक अकाउंट नहीं है, तो यहाँ पर आपको कंफर्म कर लेना है कि यही आपका फेसबुक अकाउंट है। तो मेरा ये फेसबुक अकाउंट नहीं है, तो यहाँ पर मैं नोट you पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर और यहाँ पर हमें ईमेल एड्रेस देखने को मिलेगा और उसी के नीचे में यहाँ पर फेसबुक पासवर्ड। तो यहाँ पर दोस्तों हमें फेसबुक अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर आप जिसके थ्रू अपना फेसबुक अकाउंट बनाए हैं वो यहाँ पर आपको डाल देना है। जैसे मोबाइल नंबर से बनाए तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दीजिए, या ईमेल एड्रेस से बनाए तो वो ईमेल एड्रेस यहाँ पर आप डाल दीजिए और उसके नीचे में यहाँ पर आप अपने फेसबुक का पासवर्ड डाल दीजिए और उसके बाद यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर लीजिए। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डाल दिया हूँ और यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल दिया हूँ एंड यहाँ पर मैं लॉगिन पर क्लिक कर लेता हूँ। और दोस्तों अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो फिर आप यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना Instagram ऐप को सेलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर मेरे फ़ोन में दो Instagram है तो यहाँ पर दो Instagram शो कर रहा है। अगर आपके फ़ोन में एक Instagram होगा तो यहाँ पर आपको एक Instagram शो करेगा। तो यहाँ पर आपको अपना Instagram सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं अपना Instagram सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपका Instagram आ जाएगा और यहाँ पर आपको फेसबुक आ जाएगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यस फिनिश एडिंग इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फिर से कुछ सेकंड के लिए लोडिंग लेगा एंड उसके बाद दोस्तों आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो अब दोस्तों आपका Instagram अकाउंट फेसबुक से कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा Instagram अकाउंट फेसबुक से कनेक्ट हुआ है कि नहीं। यहाँ पर भी देख सकते हैं मेरा फेसबुक प्रोफाइल आ चुका है प्रिंस ब्रो, और यहाँ पर देख सकते हैं मेरा Instagram का यूजर नेम। यहाँ से मैं बैक करता हूँ। अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करना है एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अकाउंट सेंटर पर क्लिक करना है एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंट पर क्लिक करना है। देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट एंड उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा Instagram अकाउंट फेसबुक से कनेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने Instagram अकाउंट को फेसबुक से कनेक्ट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपने अभी तक RA Trick चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ। जब तक के लिए बाय।